Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे और सेहतमंद होंगे। और फ्रेंड्स, आज मैंने अर्ली मॉर्निंग से ही अपनी ब्लॉगिंग शुरू कर दी है और बस ये सुबह की मैं चाय बना रही हूँ। और मैं आप लोग को बता दूँ कि अभी सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं। वैसे गर्मियों में भी मेरी सुबह की शुरुआत चाय से ही होती है और अभी तो सर्दियाँ हैं तो चाय तो एकदम बिल्कुल नेसेसरी है मेरे लिए। तो बस यहाँ पे मैं बना रही हूँ चाय और बस चाय पीने से ही हम लोगों की शुरुआत होती है। और बस यहाँ पे मैं अब चाय को छान लूँगी। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि मैं बिना ब्रश किए चाय नहीं पीती हूँ। तो मैं उठ के ब्रश कर ली, चाय बैठा देती हूँ और आँच सिम कर देती हूँ। जब तक मेरी चाय बनती है मैं अपना ब्रश कर लेती हूँ और बस जब मैं ब्रश करके आती हूँ तब तक मेरी चाय बन जाती है। और फिर मैं छान के मतलब कि उसे के उसे लेके जाती हूँ अपने हस्बैंड जी के पास। और बस मैं और मेरे हस्बैंड चाय पीते हैं। जो मेरा बेटा है आदि, वो चाय नहीं पीता है, तो वो बस अभी ब्रश करके थोड़ा सा कोई भी ड्राई फ्रूट्स, बिस्किट या कुछ भी अपने मुंह में डाल देता है और बाद में फिर मैं उसे दूध दे देती हूँ। ऐसे वो दूध वगैरह पीने में बहुत आनाकानी करता है, लेकिन फिर भी मैं उसे दूध दे देती हूँ, इसलिए कि दूध पीना बहुत ही ज़रूरी है। तो बस यहाँ पे अभी वो ब्रश कर रहा है और बस यहाँ पे हम लोग चाय पी रहे हैं और वो ब्रश करने के बाद बिस्किट खाने के बाद आ जाता है और वो अभी पढ़ाई करता है। और आज संडे छुट्टी है तो बस वो अभी घर वाली पढ़ाई करेगा, नहीं तो वो फिर अपने क्लास का अटेंडेंस वगैरह बनाने लगता है। और बस यहाँ पे हम लोग सुबह सुबह ये आदि के रूम में ही बैठते हैं, इसलिए कि आदि के रूम में बहुत ही अच्छी धूप आती है गाइज। तो बस यहाँ पे हम लोग कंबल ओढ़ के दोनों हस्बैंड वाइफ चाय पीते रहते हैं और बस बातें करते रहते हैं। और यही वो वक्त होता है फ्रेंड्स जब हम लोग एक दूसरे के साथ अपनी बातें शेयर करते हैं, अपनी टाइम स्पेंड करते हैं। वरना फिर तो उठने के बाद वही रोज़ की ज़िंदगी में बिजी हो जाओ, घर के काम, बाहर के काम, वही दुनियादारी। तो बस यहाँ पे हम लोग चाय पीते पीते बातें कर रहे हैं, तब तक आदि भी आ गया है। और वो बेचारा जितने हमारे छोटे छोटे काम होते हैं वो हम लोग बैठे रहते हैं और वो उठ उठ के करता है बेचारा। तो जिस ट्रे में मैंने चाय लाया था तो वो ट्रे वो जाकर रख के आ गया किचन में और बस यहाँ पे बैठ के अब वो अपनी पढ़ाई शुरू कर दी है। और फ्रेंड्स, बच्चों के पीछे बहुत लगना पड़ता है यार, इसलिए कि उन्हें इतना समझ में नहीं आता है कि हाँ हमें कब क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। कभी-कभी बच्चे अपनी मर्ज़ी से पढ़ने बैठ जाते हैं, बट कभी-कभी उनके पीछे पीछे घूमना होता है, कब पढ़ाई करो, आज क्लास नहीं है तो क्या हुआ, फिर भी पढ़ाई करो। वरना मतलब बच्चों का क्या है, थोड़ा सा बड़ों को तो पीछे लगना ही पड़ता है बच्चों के। तो बस यहाँ पे मैं उसे बार बार बोल रही हूँ क्या संडे है तो क्या हुआ, फिर भी तुम पढ़ाई करो। और बस यहाँ पे उसके पापा का चाय तो ख़त्म हो गया और मेरी अभी चाय चल ही रही है। <laughs> और यहाँ पे बस वो पढ़ाई कर रहा है और वो मेरे से पूछ रहा है कि इतने इतने चैप्टर हैं मामा तो मैं अभी लर्न कर लेता हूँ, आप कब सुनोगी? तो मैंने कहा कि बस तुम लर्न कर लो, मैं बाद में सुन लूँगी। और यहाँ पे हस्बैंड जी कुछ हमारे काम थे ऑफिशियल वगैरह तो वही वो मोबाइल से मुझे बता रहे हैं और कुछ काम कंप्लीट हो गए हैं, कुछ पेंटिंग हो रखे हैं तो बस उसी बारे में बात हो रही है। और यहाँ पे अब मैं आ गई हूँ किचन में फ्रेंड्स नाश्ता बनाने के लिए और नाश्ते में आज मैं बनाने वाली हूँ पनीर की सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया है कढ़ाई गर्म होने के बाद और उसके बाद अच्छी तरह से मैंने उसमें चारों तरफ़ मिला लिया है और यहाँ पे मैं कट करने लगी हूँ onion, green chilli, garlics and ginger और इन सबको मैं इस तरह से बारीक नहीं काटूँगी, इसी तरह मोटा मोटा काट लूँगी। और ये सारे जो मैंने कट किए हुए हैं, लहसुन, प्याज, अदरक और ये हरी मिर्च, इन सबको मैं थोड़ा से वो जो ऑयल डाली हूँ कढ़ाई में, उन सब उसमें थोड़ा सा इन सबको फ्राई करूँगी और उसके बाद मैं इन सब का एक अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी। और इन्हें मैं थोड़ा सा कट इसलिए कर लेती हूँ ताकि जब मैं इसका पेस्ट बनाऊँ तो बहुत जल्दी बन जाए और आसानी से बन जाए, वरना पहले मैं कभी कभी खड़े खड़े ही डाल देती थी तो ये जल्दी ग्राइंड ही नहीं होते थे, आधे ग्राइंड होते थे और आधे इसी तरह खड़े खड़े ही रह जाते थे। तो बस इसी तरह मैं इन सबको इस तरह से चॉप कर लूँगी, इसलिए कि चॉप कर लेने से होता क्या है कि बस दो तीन बार ग्राइंड करने से ही ये पूरी तरह से पीस जाता है। और ये कुछ लहसुन की कलियाँ हैं जो मैंने ज़्यादा ही पील ऑफ़ कर दी थी तो उसे मैंने रख दिया है नेक्स्ट टाइम के लिए। और इन सबको मैंने कढ़ाई में डाल दिया है गाइस। तो बस इन्हें अब मैं फ्राई कर लूँगी और इन्हें हमें पूरी तरह से फ्राई नहीं करना है, बस मीडियम फ्राई करना है, ये नहीं कि इन्हें पकाना नहीं है। और बस मैं उन सबको फ्राई कर रही हूँ, तब तक मैं यहाँ पे दो टमाटर भी कट कर लूँगी, इसलिए कि मुझे टमाटर को भी फ्राई करना है। ऐसे आप चाहें तो टमाटर को भी साथ ही साथ डाल सकते हैं, बट मैं थोड़े बाद में डालती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने दो टमाटर भी कट कर लिए हैं और अगर हो सके तो रेड कलर के ही टमाटर हो तो ज़्यादा अच्छे हैं, इसलिए कि कोई कोई टमाटर मेरे पास थे जो कि थोड़े से ग्रीन थे और पूरी तरह से रेड नहीं थे, तो मैंने यही चुना था दो टमाटर जो कि पूरी तरह से रेड थे। इसलिए कि इससे होता क्या है कि जो हमारे मसालों का कलर होता है वो अच्छी तरह से एकदम लाल लाल दिखता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह।
तो बस यहाँ पे मैंने सबको डाल के फ्राई कर लिया और जब तक मेरे वो मसाले फ्राई हो रहे हैं, यहाँ पे मैं जो पनीर है उसे कट कर लूँगी क्यूब साइज़ में। तो बस यहाँ पे वही मैं कट कर रही हूँ और आप कोई भी साइज़ ले सकते हैं, मैं ना ज़्यादा छोटा लेती हूँ, ना ज़्यादा बड़ा लेती हूँ। बस यहाँ पे मैं एक साइड वो जो मैंने कट किए हुए थे प्याज, टमाटर, वो सब उन सबको भी फ्राई कर रही हूँ और इधर मैं पनीर भी कट करते जा रही हूँ। इसलिए कि इससे होता है ना कि हमारे काम जल्दी हो जाते हैं। उधर जब तक मसाले मेरे फ्राई होंगे तब तक इधर मेरा पनीर भी कट हो जाएगा। और ये मैंने रेडीमेड पनीर ले रखा है फ्रेंड्स, आप चाहें तो घर में भी पनीर जो बनाए हैं वो भी ले सकते हैं। तो बस यहाँ पे ये मैं रेडीमेड पनीर ही कट कर रही हूँ। और मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स कि आज है संडे, तो बस ये संडे मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट ही मैं बना रही हूँ। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कीजिए और ऑल पे दबाइए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे। और मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी। और ये हरे वाले मटर हैं जो मैंने छील लिए थे और ये मसाले हैं जो भून चुके हैं। और यहाँ पे मैंने पानी गर्म कर लिया है, इसलिए कि जो पनीर है वो फ्रीजर में थे तो वो हार्ड हो चुके थे, तो इसलिए मैं ये जो पनीर है इन्हें फ्राई करके वो जो पानी मैंने गर्म किया था उसी में डाल लूँगी। और मैंने अपने हस्बैंड को चाय दे दिया है दोबारा से फिर पीने के लिए और मैं यहाँ पे चाय पी रही हूँ। <laughs> चाय मेरा कप यहाँ पे रखा हुआ है और बस यहाँ पे मैं पनीर भी फ्राई कर रही हूँ। इसलिए क्या संडे था तो मैंने लेट से ही थोड़ा काम स्टार्ट किया। हम लोग बैठ गए तो, तो बहुत लेट हो गई थी फ्रेंड्स, तो मैंने सोचा कि फिर मैं दोबारा से भी चाय पीने बैठ जाऊंगी हस्बैंड जी के साथ तो फिर और भी बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा। तो बस यहाँ पे मैं पनीर फ्राई कर रही हूँ और चाय भी पी रही हूँ। और ये जितने पनीर है फ्रेंड्स इन सबको ये जो मैंने पानी गर्म किया है इसी में डाल लूँगी। इससे होता क्या है कि जो आपके पनीर हार्ड है वो सॉफ्ट हो जाते हैं और मतलब कि ये बहुत ही अच्छा एक सॉल्यूशन है आपके हार्ड पनीर को सॉफ्ट करने का। आप भी चाहे तो इसे ट्राई कर सकते हैं और सच बताऊं तो आपको बहुत अच्छे लगेंगे ये चीज़। और यहाँ पे मैं दूध की मलाई निकाल रही हूँ, इसलिए कि मैं आपको बता दूँ कि मैं घर में ही घी बनाती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं दूध की मलाई निकाल रही हूँ। इससे होता है क्या कि फिर मेरा पूरे दिन का काम ख़त्म हो जाता है, नहीं तो फिर ये मैं दूध की मलाई बस सुबह सुबह ही निकाल लेती हूँ और फिर उसके बाद जो मैं दूध उबाल कर डालती हूँ फ्रिज में तो फिर उसकी जो मलाई फिर जम जाती है, उसके ऊपर बैठ जाती है, तो फिर मैं अगले दिन सुबह ही निकालती हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने मलाई निकाल लिया और इस डब्बे को मैं फ्रीजर में डाल दूँगी, इसलिए कि इस मलाई को मैं फ्रीजर में ही डालती हूँ। और हमने तो भाई दो दो बार चाय पी ली है, बट आदि को अभी तक मैंने दूध नहीं दिया है तो मैं उसी के लिए दूध गर्म कर रही हूँ और वो बॉर्नवीटा ही पीता है तो बस इसलिए मैं यहाँ पे एक छोटे चम्मच चीनी का ले लूँगी और बॉर्नवीटा ले लूँगी और उसे अच्छे तरह से मिक्स करके फिर मैं दे दूँगी पीने के लिए। इसलिए कि वो बच्चा है, उसे समझ में नहीं आता है, बट हमें तो करना पड़ता है ना फ्रेंड्स। तो बस यहाँ पे मेरे दूध अब गर्म हो ही चुके हैं और मैंने मलाई इसीलिए निकाल ली थी, इसलिए कि मलाई रहता, उसके बाद दूध गर्म करके चाहे मैं जितना भी छान के दूँ, वो बोलता है कि मेरे दूध में कहाँ से मलाई आ गई, इसलिए कि मलाई रहने से वो दूध नहीं पीता है। तो बस यहाँ पे दूध गर्म हो चुका है और ये बस मैं उसका दूध रेडी कर दी हूँ और बस इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और फिर मेरे बेटे का दूध तैयार हो जाएगा और फिर मैं यहाँ पे आ जाऊँगी किचन में नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। <laughs> इसलिए कि आपको तो पता है कि हाउस वाइफ्स के काम ख़त्म ही नहीं होते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने उसे दूध दे दिया है, वो दूध पी रहा है और यहाँ पे हस्बैंड जी का जो चाय का कप है यहाँ पे रखा हुआ है, वो मोबाइल भी चला रहे हैं और चाय भी पी रहे हैं। और यहाँ पे मैं मसालों का पेस्ट बनाने के लिए आ गई और मेरे ये देखिए फ्रेंड्स पेस्ट बन गए हैं। तो फिर से मैं किचन में आ गई हूँ और कढ़ाई में तेल डाल के उसे गर्म कर लिया है और अब मैं इसमें डाल दी हूँ जीरे और उसके बाद मैं दो तेज़पत्ते भी तोड़ के इसमें डाल दूँगी और दो लाल मिर्च साबुत भी डाल दूँगी। इसलिए कि ये सब डालने से फ्रेंड्स बहुत अच्छी खुशबू आती है तो मैं इन सबको डाल देती हूँ। उसके बाद ही फिर जो मसाले हैं उन सबको फ्राई करती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं वही कर रही हूँ और मुझे तेल थोड़ा सा कम लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सा और तेल डाल दिया। तो बस यहाँ पे वो जो मेरे मिर्ची तेज़पत्ते हैं वो सारे भून चुके हैं तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद आधी चम्मच हल्दी पाउडर और इन सबको पहले मैं मिक्स कर लूँगी, इसलिए कि देखिए फ्रेंड्स पहले हल्दी और मिर्ची पाउडर डालने से ना अच्छी तरह से एकदम लाल कलर आ जाता है। इससे जो हमारी सब्जियाँ हैं वो बहुत ही अच्छी लगती हैं, बिल्कुल दिखती है रेस्टोरेंट की जैसे। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला पाउडर और फिर मैं डाल दूँगी अभी काली मिर्च पाउडर और उसके बाद जो मैंने पेस्ट बनाया था उसे भी मैं डाल दूँगी और उसके बाद फिर इन सब मसालों को मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। और बस यहाँ पे मैं मसाले भून रही हूँ फ्रेंड्स, ये देखिए। इसलिए कि मसालों को अच्छी तरह से भूनना बहुत ही ज़रूरत है, इसलिए कि ये मैंने पेस्ट भी डाल दिया, इसलिए कि भूनना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि फिर अगर अगर हम लोग ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं भूनेंगे और पानी डाल देंगे तो फिर वो पूरी सब्ज़ी का टेस्ट एकदम कच्चा आएगा। और ये मुझे जो हरे वाले मटर हैं उन्हें मैं यहाँ पे उसके दाने निकाल रही हूँ, इसलिए कि मैंने आपको दिखाया था थोड़े से दाने।
और बस यहाँ पे जो हस्बैंड जी हैं वो बेचारे इधर जो सुबह की क्लीनिंग होती है वो कर रहे हैं। तो बस वो यहाँ पे बेड ठीक कर रहे हैं। और जब मेरे हस्बैंड जी होते हैं तो फ्रेंड्स मुझे सिर्फ किचन का काम करना होता है, बाकी ये ऊपर की जितनी क्लीनिंग है ये सारे वही करते हैं। वरना तो आप लोग अगर मेरी वीडियो देखते होंगे तो आपको पता ही होगा, अगर नहीं देखे हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप मेरी वीडियो देखना, सारे काम मुझे ही करने होते हैं। और यहाँ पे देखिए दोनों रूम हस्बैंड जी ने ठीक कर दिया और आदि इधर पढ़ाई कर रहा है, ये देखिए फ्रेंड्स। और यहाँ पे अब वो लगाने लगे हैं झाड़ू, ये देखिए वो झाड़ू लगा रहे हैं। उधर के सारे कमरों में उन्होंने लगा दिया और बस इधर तब तक किचन में लगाने लगे जब मैं उधर वीडियो शूट कर रही थी तो। तो बस मैं तो यही बोलूँगी फ्रेंड्स कि भगवान ऐसा हस्बैंड सभी को दे। और बस यहाँ पे फिर से मैं आ गई हूँ मसालों को चेक करने के लिए कि मेरे मसाले भुने हैं या नहीं, लेकिन मसा मेरे मसाले भुन चुके हैं। तो फिर मैं इसमें पनीर ऐड कर दूँगी और उन्हें भी मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। और अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी, इसलिए कि मैंने अभी नमक नहीं ऐड किया था। तो यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग हमें नमक डाल देना है। और बस नमक मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है, इसलिए कि मैं ये मटर पनीर की सब्ज़ी थोड़ी ग्रेवी वाली बनाने वाली हूँ। और आप चाहे तो ऐसे थिक भी बना सकते हैं, बट मटर पनीर की सब्ज़ी थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं बट थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए, इसलिए कि ये बॉयल होने के बाद फिर ये सारी ग्रेवी इसमें ऑब्जॉर्व हो जाती है। तो बस यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इस तरह से ऐड कर दिया है, ये देखिए। और बस यहाँ पे हस्बैंड जी की भी जो झाड़ू है वो एकदम बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। और उधर मेरी सब्ज़ी भी बन रही है, वो बोल रहे हैं कि तुम बार बार ये वीडियो क्यों शूट कर रही हो। और ये देखिए पूरा घर उन्होंने क्लीन कर दिया, इसलिए कि झाड़ू मारने के बाद वो ये पोछा लगाने लगे थे। ये देखिए ये पोछा लगा रहे हैं, तो मेरे पूरे घर में पोछा भी लग गया है और बस पूरा घर साफ। और अभी वो मुझे बोल रहे हैं कि जाओ जाकर नहा लो, तो मैंने कहा कि नहीं, आपने पोछा मार दिया है तब आप ही जाओ नहाओ। और मैं बस अब जा रही हूँ, रोटियाँ बना देती हूँ, इसलिए कि आज बहुत ज़्यादा मतलब कि ब्रेकफास्ट में लेट हो, हो चुका है। गाइस मैं आपको अगर टाइम बताऊँगी तो आप लोग हंसोगे, इसलिए मैं टाइम नहीं <laughs> बता रही हूँ, इसलिए कि करीब बारह बजने वाले हैं, इसलिए मैं यहाँ पे बस आ गई हूँ रोटियाँ बनाने के लिए। और ये देखिए पूरा किचन का जो सिंक है वो बर्तन से भरा हुआ है। तो जब मेरी मटर पनीर की सब्ज़ी बन गई तो मैंने सोचा कि उसमें मैं थोड़ी सी धनिया पत्ती भी कट करके ऐड कर देती हूँ, इसलिए कि इससे कोई भी सब्ज़ी या फिर दाल का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो बस यहाँ पे मैं धनिया पत्ती को बारीक बारीक कट कर लूँगी। और जैसा कि मैंने आपसे बताया था फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से पेपर में आप धनिया पत्ती के जड़ों को काट कर धोकर लपेट कर एक डब्बे में बंद करके स्टोर करोगे फ्रिज में तो आपकी धनिया पत्ती ख़राब जल्दी नहीं होगी।
तो बस मैं उसी तरह से स्टोर करती हूँ। अभी तो हस्बैंड आए हैं तो उन्होंने ये सारा काम किया। तो बस यहाँ पे जो धनिया पत्ती है उसे भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, ये देखिए। और बस अब मैं लगा दूँगी ढक्कन और मेरी सब्ज़ी हो गई है रेडी। और अब मैं ये जो चॉपिंग बोर्ड है इसे धोकर रख लूँगी। और देखिए मेरा चॉपिंग बोर्ड कैसे चमक रहा है, इसलिए कि कल हस्बैंड जी ने बहुत अच्छी तरह से साफ़ कर दिया था। और बस यहाँ पे बनाने लगी हूँ मैं घी के पराठे, इसलिए कि मैंने बोला कि पराठे बनाए हुए मुझे बहुत दिन हो गए हैं और हस्बैंड जी को अभी मैंने एक दिन भी पराठे बनाकर नहीं खिलाए। तो वो वैसे भी पूड़ी उड़ी ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, नहीं तो मैंने सोचा था कि मैं पूड़ियाँ ही तल दूँगी, लेकिन फिर इसलिए मैंने घी के पराठे बनाने लगे, इसलिए कि मेरे हस्बैंड और मेरा बेटा वो दोनों लोग रिफाइंड नहीं खाते हैं, उन्हें घी ही प्रेफर करते हैं वो लोग। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारा नाश्ता। और बस यहाँ पे सभी लोगों ने नाश्ता कर लिया और मैं आ गई हूँ नाश्ते की बर्तन की धुलाई करने। ये देखिए फ्रेंड्स कितने सारे बर्तन हो रखे हैं और बस यहाँ पे मैं सारे बर्तन धो ली हूँ। धो ली हूँ क्या, अब बस धो ही रही हूँ। और बस इसके बाद फिर मुझे अभी सारे जो क्लीन ये किचन है उन्हें भी क्लीन करना है। तो ऐसे तो मैं किचन क्लीन करने के बाद ही बर्तन धोती हूँ, लेकिन बर्तन बहुत थे इसलिए मैं पहले बर्तन ही सोची कि धो लेती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं अब किचन क्लीन करने लगी हूँ। सारे बर्तन मेरे धुल गए हैं और बस किचन क्लीन कर कर लूँगी। बस मेरा किचन का जो काम है वो ख़त्म हो जाएगा और सिर्फ अब बच जाएगा लंच बनाना। वैसे तो किचन का काम कभी ख़त्म होता ही नहीं है फ्रेंड्स, इसलिए कि नाश्ता बनाओ, नाश्ते के बर्तन धो, किचन साफ़ करो, फिर उसके बाद लंच बनाना होता है, फिर लंच का खाना बनाओ, फिर बर्तन धो, लंच करने के बाद फिर किचन साफ़ करो। तो बस क्या करें, ये तो किचन का धंधा चलते ही रहता है। तो बस यहाँ पे अब मैं यहाँ जो सारे स्लेब वगैरह हैं, मेरे काउंटर टॉप हैं, उन्हें साफ़ कर रही हूँ। और कल तो हस्बैंड जी ने पूरी किचन की डीप क्लीनिंग की थी, तो अब तो डीप क्लीनिंग, खैर वैसे भी मैं उतनी डीप क्लीनिंग नहीं कर पाती हूँ हस्बैंड के जैसा, बस मैं नीचे नीचे का ही करती हूँ। तो अभी तो किचन बिल्कुल क्लीन है, तो अभी तो और भी मतलब कि अच्छा लग रहा है इस तरह से क्लीन करने के लिए। तो बस यहाँ पे मैंने क्लीन कर लिया, ये देखिए फ्रेंड्स, और मेरी किचन एकदम चमकने लगी है। और ये देखिए, ये आदि और उसके पापा का बाहर जाने का प्लान हो गया था, इसलिए कि आप लोग के लिए एक सरप्राइज़ है, मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। और मैं अपनी वीडियो आज यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ फ्रेंड्स। आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे प्रेस कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। और बस यही है मेरा विंटर का morning routine friends. Thanks for watching, bye bye.